अचके इस पीडियम में आपको बताने वाली हूँ, इसके लिए मैंने कमेंस पर रिसेप किया था, सरकों मैं थैंक्स एना चाहती हूँ कमेंस करने के लिए कमेंस उनका यह था कि जो हमारे संडरी क्रेडिटर्स होते हैं, या निकि जो आपके सप्लायर्स होते हैं अगर आप एक जगह अपने सारे संडरी क्रेडिटर्स का लिस्ट चाहते हैं, कि कितना लेन देन है उनसे, तो इनका लिस्ट अगर आप एक जगह एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, या फिर आप पीडियो में, एक्सल में, किसी भी फॉर्मिट में एक्सपोर्ट करना चाहते हैं नमस्ते दोस्तों, मैं सुमन सर्मा, आप सभी का सभागत करती हूं, आपके अपने चानल सुमन एजुकेशन हब में, तो चली वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, और आगे बढ़ने से पहले, एक छोटी से रिक्वेस्ट है मेरी आप सितना चाहता है, या फिर स्टुडेंट को करना चाहते हैं, या अपने फ्रेंड्स को करना चाहते हैं, तो कर सकते हैं, जो भी इंट्रेस्टेड हैं, आप उन सभी से मेरी चैनल को शेर कर सकते हैं, तो चली वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, टैली प्राइम को ओपन कर ल capabilities में जब आप enterprise करेंगे तो यहां आपको sundry creditors show होंगे इस पे आपको enterprise करना है अब आप यहां देख सकते हैं जितने भी आपके sundry creators यानि की suppliers हैं उनकी list show होगी यहां सिर्फ आपको दो list show हो रही है क्यों क्योंकि सिर्फ दो ही transaction हमने किये हैं आप जितने भी transaction करेंगे वो सारे sundry creditors के list यानि के suppliers के list आपको यहां पे show होंगे तो यह list आपको show हो रही है तो जितनी भी list है आपको show होगी उसके बाद export पे click करना है देन हम current पे click करेंगे उसके बाद देखिए जो file format है वो excel spreadsheet में already है अगर आपके पास यह नहीं है तो आप इसको change कर सकते हैं अब हम send पे click करेंगे तो आपका जो file है आप देख सकते हैं यहां पे आपके suppliers का जो list है वो export हो चुका है आप इसको save कर सकते हैं और उसके बाद अगर आप इसको PDF में करना चाहते हैं तो आपको export पे click करना है then current पे उसके बाद हम configure पे click करेंगे और उसके बाद file format में enter press करने के बाद आपको यहां से PDF format को select कर लेना है उसके बाद हम करेंगे send पे click अब आप देख सकते हैं वही same जो हमने जो sundry creators किया था अब वो ही यहां पे save हो गया है PDF format में तो आप चाहे तो PDF format में भी कर सकते हैं आप चाहे तो Excel format में भी कर सकते हैं इस तरीके से आप save करके sundry characters का list देख सकते हैं आप मेरे चैनल को search भी कर सकते हैं मेरे channel का name है सुमन education hub आपको वहाँ playlist मिल जाएगी आप playlist भी वाच कर सकते हैं playlist आपके लिए कापी helpful रहेगा तो डेफिनेटली प्लेलिस को वाच किजेगा आई हो यह जो वीडियो मैंने आप लोग के साथ शेयर की है यह वीडियो आप सभी लोग के लिए helpful रही होगी अगर helpful रही है तो एक च्छुटा सा काम कर दिजेगा जाने अब वीडियो से पहले चेर को लाइक शेर सब्स्राइब कर दिजेगा थैंक यू और कीप वाचिंग मैं वीडियो